गुड इवनिंग एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ सभी बहुत अच्छे होंगे। So today is twenty ninth of April 2022 और डे है फ्राइडे। तो जैसे कि आप जो वो यहाँ पे देख रहे होंगे, यहाँ पे जो वो मैंने क्या ओपन करके रखा है, कंपास जो वो मैंने ओपन करके रखा है, दिशा सूचक यंत्र जिसको हम लोग बोलते हैं, ठीक है। एक जो वो कंपास होता है जो जिसको हम कंपास या स्पेलिंग जो वो दोनों की सेम ही है, C O M P A W S, जो ज्योमेट्री बॉक्स में आपको मिल जाएगा, जो भी इंस्ट्रूमेंट होता है जिससे हम लोग जो वो सर्कल लगाते हैं या कुछ और जो वो डायग्राम जो वो हम लोग बनाते हैं, ठीक है, वो अलग है। ये जो कंपास है वो जो वो दिशा सूचक यंत्र है और इसके बारे में जो वो आज हम डिस्कस करेंगे। मैं जो अपने मोबाइल पर जो वो चेक कर रहा था कि कौन-कौन सी ऐप है, बहुत सारी जो वो मेरे मोबाइल में जो वो ऐप है, मैं इनको देख रहा था कि इतनी सारी ऐप जो वो कैसे आ, क्यों रखी है, तो इनको मैं डिलीट कर रहा था। तो आ, मेरे पास जो वो यहाँ पे ये तो बाय डिफ़ॉल्ट जो वो इसमें मोबाइल के अंदर है कंपास, तो मैंने सोचा क्यों ना कंपास के बारे में थोड़ा सा डिस्कस करते हैं कि कंपास जो वो क्या होता है, क्यों जो वो ये हमेशा नॉर्थ और साउथ डायरेक्शन बताता है, ठीक है। और आपको ये तो पता होगा कि जो कंपास होता है जो हम लोग किस लिए जो वो इसका यूज़ करते हैं, जैसे घर घर का जो कोई प्लॉट बनाना है वास्तु के हिसाब से या जो मर्जी जैसा भी होता है, तो उसको जब बनाना है तो भी कंपास की जो वो हेल्प ली जाती है। एक तो कंपास होता है जो आपको कहीं मिल जाएगा, जो भी इंस्ट्रूमेंट होता है। एक जो वो आपके मोबाइल के अंदर जो वो ऐप होती है तो वो भी कंपास का ही काम करती है। तो वही ऐप के बारे में जो वो मैं आपको आज बताऊंगा। और <coughs> जैसे आप कभी जो वो जैसे सो रहे होते हैं तो बोलते हैं कि उत्तर की ओर जो वो मुंह करके जो वो नहीं रखना है, तो आपको पता तो होना चाहिए कि उत्तर जो वो किस साइड है। आप जो वो कहीं और चले गए, जैसे होटल्स में चले गए, तो वहाँ पे जो वो अगर बेड जो वो जैसे मर्जी लगाओ, आपको जो वो वहाँ पे चेक करना पड़ेगा कि आपके आपका जो ईस्ट डायरेक्शन जो है वो किस साइड है, ठीक है। सबसे बेस्ट जो वो मानते हैं कि ईस्ट डायरेक्शन में जो वो मुंह करके सोना चाहिए, ठीक है। उत्तर की ओर जो वो उत्तर मतलब पूर्व पश्चिम उत्तर, जैसे यहाँ पे जो आप देख रहे होंगे ए ईस्ट जो लिखा है यहाँ पे जो वो पूर्व बोलते हैं ईस्ट को, और यहाँ पे साउथ, ईस्ट के बिल्कुल अपोजिट होगा वेस्ट, पूर्व, यहाँ पे पश्चिम, और यहाँ पे नॉर्थ मतलब कि उत्तर, और यहाँ पे दक्षिण हो जाएगा, ठीक है। तो बोलते हैं कि उत्तर की ओर जो वो मुंह करके नहीं रखते हैं, उत्तर मीन्स पूर्व पश्चिम उत्तर मतलब कि नॉर्थ, तो इस साइड जो वो आपने मुंह नहीं करना है, ठीक है। और आ, मतलब कि पाँव जो वो किस साइड हो गए, पाँव जो वो साउथ की डायरेक्शन हो गए, मतलब कि दक्षिण की तरफ जो वो पैर नहीं करने चाहिए। इसके पीछे जो वो रीज़न है वो सब कुछ डिस्कस करेंगे, साइंटी साइंटिफिक रीज़न क्या क्या है वो सब कुछ डिस्कस करेंगे। एक तो जैसे आ, बोलते हैं कि हमारे ब्लड के अंदर जो वो आयरन है, ब्लड के अंदर जो वो लोहा है हमारे खून के अंदर, तो वो भी एक रीज़न है, साइंटिफिक रीज़न वो मानते हैं। तो जो मेन रीज़न है कि जो लोहा हमारे अंदर है, ठीक है, ये जो लोहा है ये क्यों जो वो आ, उत्तर की साइड जो वो जा रहा है, मतलब कि कौन खींच रहा है इसको, तो ये जो वो हम लोग यहाँ पे आज डिस्कस करने वाले हैं। काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक होने वाला है, चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले तो आप यहाँ पे देख रहे होंगे जब भी आप कंपास जो वो दुकान से लेकर के आएँगे या मोबाइल पे जब भी चेक करेंगे या आप घर में भी जो वो bar magnet जो वो बना सकते हैं बड़े आराम से, ठीक है। मैं बताऊँगा कैसे। तो कैसे जो वो जैसे एक जो वो धागा ले लें, उसके नीचे जो वो bar magnet अगर है तो ठीक है, या तो कोई मैग्नेटिक नीडल जो वो काम करेगी, ठीक है। तो आप देखेंगे कि उसको जो वो फ्रीली सस्पेंड करना है, ठीक है, ऐसे लटका देना है, तो वो जो वो कौन सी डायरेक्शन बताएगी, वो जो वो north_South direction जो वो आपको बताएगी, ठीक है। bar magnet के बारे में जो आपने काफ़ी सारा पढ़ा होगा, सिक्स क्लास से ही स्टार्ट हो जाता है। bar magnet क्या होता है, north_South direction ही क्यों बता रहा है। तो बात मेन जो वो यहाँ पे क्या आ रही है कि यहाँ पे जो भी हम लोग जो वो लटका रहे हैं वो जो वो नॉर्थ और साउथ डायरेक्शन क्यों बता रहा है, ठीक है। इसके पीछे रीज़न क्या है? इसके पीछे जो वो रीज़न है ये है कि हमारी जो अर्थ है उसके पास जो वो मैग्नेटिक फील्ड है। अब आप बोलेंगे कि हमारी अर्थ के पास कैसे मैग्नेटिक फील्ड हुआ, हमारी अर्थ के जो वो ऊपर नॉर्थ पोल है और नीचे जो वो साउथ पोल है, ठीक है। तो हमारी अर्थ के पास वो मैग्नेटिक है, मतलब एक प्रकार से ऐसा समझ ले समझिए कि हमारे अर्थ के पास एक मैग्नेट लगा हुआ है। पहले जो वो हम लोग ऐसा ही मानते थे कि हमारे अर्थ के अंदर जो वो एक bar magnet है, ऐसे north_South, ठीक है, तभी तो ऐसा हो रहा है, ठीक है। लेकिन मैं बताऊंगा कि क्या क्या जो वो थ्योरी जो वो दी गई, उसके बाद जो वो आजकल हम लोग जो वो क्या मान रहे हैं, आज तक भी हम लोग जो वो बहुत अच्छे से जो वो इसको डिस्कस नहीं कर पाए हैं, बहुत अच्छे से इसके बारे में जो वो डिस्कवरी नहीं कर पाए हैं कि क्या मेन जो वो रीज़न है। लेकिन क्या जो वो आजकल हम लोग मानते हैं, क्या थियोरी जो वो इसके पीछे दी जाती है, वो भी हम लोग डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कि हमारे जो अर्थ है उसके पास मैग्नेटिक फील्ड है, ये हमें कब पता चला, ठीक है। तो लगभग सिक्स हंड्रेड बीसी की बात है, बहुत पुरानी बात है, ठीक है। ये जो वो मैं नहीं बता रहा हूँ, NCERT में लिखा है। तो ग्रीस में, ठीक है, Greece, G R double E C, तो ग्रीस में जो वो एक आइलैंड पर जो वो जिसका आइलैंड जो वो एक आइलैंड था वहाँ पे जिसका नाम था मैग्नीशिया, ठीक है, इसको भी आप याद रख सकते हैं। तो ग्रीस में एक आइलैंड था मैग्नीशिया, वहाँ पे जो वो जैसे जो आजकल हम जैसे हम लोग बोलते हैं जो भेड़ बकरियाँ चराते हैं गद्दी लोग, तो गद्दी लोग जो वो भेड़ बकरियाँ चरा रहे थे, उनके shoes, S H O E S, shoes मतलब कि उनके जूते, उनके जूते बहुत पुरानी बात है, तो जूते जो वो लकड़ी के थे, लेकिन उनके जूतों के नीचे जो वो आ, नेल्स लगी थी, ठीक है, जो कीले होती है, ठीक है, आयरन की जो कीले थे, कीले उनके वुडन जो भी शूज़ थे वुडन के थे, तो वो लकड़ी के थे, उनके नीचे की वाली साइड जो वो नेल्स लगी होती, ठीक है, कीले लगी होती, तो वो जो वो अर्थ के सरफेस से जो चिपकने लगी। क्या हुआ कि वो जो वो अर्थ के सरफेस से जो वो उनके जूते चिपकने लगे, क्योंकि देखिए लकड़ी तो नहीं चिपकेगी, लकड़ी आपको पता है कि मैग्नेट से कैसे चिपकेगी, ठीक है। तो उनके नीचे जो आयरन की नेल्स थी वो जो वो चिपकने लगी, स्टक करने लगी, ठीक है। तो वहाँ से हमें जो वो पता चला कि अर्थ के पास वो मैग्नेटिक फील्ड है। काफ़ी सारी इसके बाद भी थ्योरी हुई, सॉरी उसके बाद भी डिस्कवरी जो वो की गई, तो बाद में हमें पता चला कि आ, हमारे अर्थ के पास जो वो मैग्नेटिक फील्ड है। तो मैग्नेटिक फील्ड।
आ, क्यों है, क्या है, इसके पीछे जो वो बाद में भी कई सारी जो वो डिस्कवरी जो वो होती गई, ठीक है। आ, फिर जो वो एक थ्योरी जो वो दी जाती है कि अच्छा आपको पता है कि मैग्नेटिक फील्ड जो वो आ, हमें बाद में पता चला कि आ, हर जगह जो वो वेरी होती रहती है, मतलब कि चेंज होती रहेगी, ऐसा नहीं है कि सभी जगह जो वो बराबर ही है, ठीक है। तो इस ज़्यादा डिटेल में तो नहीं जाएँगे कि इसका यूनिट क्या रहेगा, कौन कौन से जो वो यहाँ पे ज़्यादा डिटेल में नहीं जाने वाले हैं, ठीक है। तो इसके पीछे जो वो एक थ्योरी जो वो सबसे पहले जो वो आ, मतलब कि पहले जो वो ऐसा कहा गया कि हमारे अर्थ के पास जो वो एक मैग्नेट है, मतलब हमारे अर्थ के अंदर, ठीक है, इनसाइड अर्थ, तो ऐसा जो वो bar magnet है, जैसे नॉर्थ और साउथ पोल जो होते हैं मैग्नेट में, bar magnet में, तो आ, ऐसा कहा गया कि अर्थ के अंदर जो bar magnet है, ठीक है, और आ, लेकिन ये थ्योरी जो वो आपको लग रहा है कि अर्थ के अंदर कैसे bar magnet है, तो ये जो वो गलत जो वो फिर मानी गई, ठीक है। गलत क्यों मानी गई? क्योंकि आपको पता है कि आ, इसके पीछे रीज़न ये दिया गया कि जैसे क्योंकि हाई टेम्परेचर पर जो अर्थ जो भी हमारा मैग्नेट है वो काम नहीं करता है। आप जो वो जो भी मैग्नेट है आपके पास, अगर लोहे की चीज़ जो चीज़ जो वो उसके सामने लाएँगे तो चिपक जाएगी, लेकिन अगर आप उस मैग्नेट को जो वो गर्म कर देंगे वो जो वो काम नहीं करेगा, ठीक है। तो उसके पीछे जो फिर से डिस्कवरी होती गई, तो हमारा जो भी जो भी हम मान के चल रहे थे कि अर्थ के अंदर मैग्नेट है, वो जो वो बात जो वो गलत निकली फिर, ठीक है। मतलब कि जो भी जब हम गर्म करेंगे जो भी मैग्नेट है तो उसकी जो प्रॉपर्टी है, मैग्नेटिक प्रॉपर्टी है, वो जो वो ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। तो ऐसे कुछ रीज़न दिए गए, फिर जो हमें पता चला कि ये जो ये तो बात गलत है, हमारे अर्थ के अंदर जो मैग्नेट बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है, bar magnet नहीं है। तो नेक्स्ट जो थ्योरी जो वो दी गई, जो कि आज भी हम लोग जो वो मानते हैं, ऐसा कहा गया कि अर्थ के अंदर जो वो क्या है, मेटालिक मोल्टन फ्लूइड है, ठीक है। क्या है? M E T A double L I C, metallic molten, M O L T N, molten fluid, F L U I D S, ठीक है। हमारे अर्थ के अंदर क्या है, मेटालिक मोल्टन फ्लूइड्स है। एक ऐसा फ्लूइड है जैसे आ, कि आयरन हो गया, ठीक है, निकल हो गया, ठीक है। तो ये सभी जो वो हमारे अर्थ के अंदर है। तो क्या हो रहा है हमारे अर्थ के अंदर, जैसे जैसे हाई टेम्परेचर, आपको पता है कि हमारे अर्थ के अंदर जो वो टेम्परेचर, ठीक है, गर्मी बहुत ज़्यादा है, तो वहाँ पे क्या हो रहा है, आयनाइजेशन हो रही है। आयनाइजेशन हो रही है तो करंट जो वो आ, पैदा हो रहा है, ठीक है। जैसे जैसे हमारी अर्थ घूम रही है, ठीक है, अर्थ आपको पता है कि ऐसे घूम रही है अपने अक्ष पर, ठीक है, एक्सिस, इसको जो वो north_East_South जो वो मैंने मान लिया, तो ऐसे जो वो ये घूम रही है आर पार, ठीक है, अपने चारों ओर जो वो घूम रही है। तो जैसे जैसे घूम रही है तो वहाँ पे जो वो आयन भी रोटेट कर रहे हैं, तो आयन जैसे रोटेट कर रहे हैं तो मैग्नेटिक फील्ड जो वो यहाँ पे जनरेट हुई, तो ये जो थ्योरी फिर बताई गई, ठीक है। और इसके यही थ्योरी जो वो इसको क्यों मान रहे हैं हम लोग आज तक, क्योंकि इसके पीछे जो वो और भी रीजन दिए गए। जैसे एग्जाम्पल के लिए जो हमारा मून है, ठीक है, जो चाँद है, देखिए आपको पता है कि चाँद पर जो वो कोई मैग्नेटिक फील्ड नहीं है, ठीक है, चाँद पर जो वो कोई भी मैग्नेटिक फील्ड नहीं है।
तो उसके अंदर जो वो कोई भी मेटालिक फ्लूइड नहीं है, इसलिए जो वो उसके अंदर आ, कोई मैग्नेटिक फ्लूइड नहीं है, ठीक है। आ, मतलब कि उसके अंदर कोई मेटा मेटालिक फ्लूइड नहीं है, तो इसलिए जो वो मैग्नेटिक फील्ड जो वो उसके अंदर नहीं है, ठीक है। इसके पीछे और भी कई सारे रीजन दिए गए, ऐसे ही जो वो इसको नहीं माना गया। जैसे कि वीनस है, वीनस वीनस मतलब कि जो होता है बुध के बाद शुक्र, ठीक है। जो शुक्र है वो जो वो रोटेशन बहुत स्लो करता है। अगर वो रोटेशन जो वो स्लो करेगा, हमारी अर्थ देखिए फास्ट घूम रही है, अगर अर्थ के कंपेयर में जो वो वीनस को देखें, वो जो वो बहुत कम जो वो अपने अक्ष पर जो वो मतलब कि बहुत स्लो जो वो रोटेट कर रहा है। अगर वो रोटेट जो वो स्लो कर रहा है तो करंट जो वो कम होगा, ठीक है। इसलिए जो वो मैग्नेटिक फील्ड भी अर्थ के कंपेयर में जो वो यहाँ पे वीनस में कम है, ठीक है। अगर हम बात करें एक प्लेनेट और है जुपिटर, जुपिटर जो हमारा सबसे बड़ा प्लेनेट है बृहस्पति, ठीक है। वहाँ पे जो वो स्ट्रॉन्ग है सबसे ज़्यादा अगर बोली जाए मैग्नेटिक फील्ड तो वहाँ पे है, ठीक है। और वो रोटेट भी फास्ट कर रहा है। तो ऐसे जो वो कुछ रीजन बताए गए, इसका मतलब ये हुआ कि हमारे अर्थ के अंदर क्या है, मेटालिक मोल्टन फ्लूइड्स हैं, जैसे लाइक आयरन हो गया, निकेल हो गया, ऐसे कई सारे। तो जैसे जैसे हमारी अर्थ घूम रही है, ठीक है, जितनी ज़्यादा घूमेगी उतनी ज़्यादा आयनाइजेशन होगी, करंट जो वो पैदा होगा, करंट पैदा होगा तो आयन रोटेट करेंगे, रोटेट करेंगे तो मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगी। तो ये जो वो कारण दिया गया, ठीक है। हालांकि जो मैंने आपको बता दिया कि बहुत अच्छे से जो वो इसके ऊपर जो वो अभी डिस्कवरी होना जो वो बाकी है। तो एक कारण है कि हमारे अर्थ के अंदर जो वो मैग्नेटिक फील्ड है। अब बात करते हैं कि आप जो वो कैसे चेक करते हैं। तो आप जो वो अपने मोबाइल पर जो वो अगर आपके बाय डिफ़ॉल्ट जो वो अगर है वो ऐप कंपास वाला तो तो ठीक है, अगर प्ले स्टोर से अगर नहीं है तो प्ले स्टोर से आप जो वो कंपास जो वो सर्च कर लें, तो सर्च करेंगे तो आपको जो वो कुछ इस तरह से मिल जाएगा। इसको ओपन करेंगे तो आप जो वो यहाँ पे फिर डायरेक्शन जो वो देख सकते हैं, ठीक है। जैसे मैं जो वो अभी अपने बेड पर जो वो बैठा हुआ हूँ तो मैं देख रहा हूँ कि ईस्ट जो वो कहाँ पे है, ये जो वो यहाँ पे देखिए, यहाँ तो जो भी आपका जो भी आप अपने बनाओगे जो भी bar magnet है अगर आपके पास, वो तो नॉर्थ और साउथ डायरेक्शन बताएगा, ठीक है। तो दो डायरेक्शन बता दी, तो तीसरी और चौथी जो वो बिल्कुल 90 डिग्री पर जो आप देख लो, ठीक है, वो जो ऐसे आपको आ, मिल जाएगी, ठीक है। नॉर्थ जो वो हमेशा देखिए ये जो वो नॉर्थ बताएगा, इसके बिल्कुल अपोजिट जो वो साउथ होगी, साउथ होगी तो यहाँ पे ईस्ट होगी और यहाँ पे जो वो वेस्ट होगी। अगर यहाँ पे बीच में लाइन लगा लाइन लगा दूँ तो ईस्ट और साउथ इसको बोलते हैं, ठीक है, जैसे रीजनिंग में जो वो हमने डिस्कस किया था। और यहाँ पे नॉर्थ और वेस्ट बोलेंगे बीच में बिल्कुल, ठीक है। यहाँ पे जो वो ईस्ट और नॉर्थ बोलेंगे, ठीक है। और यहाँ पे जो वो यहाँ पे क्या बोलेंगे, ठीक है, यहाँ पे साउथ है, यहाँ पे वेस्ट है, तो साउथ वेस्ट जो वो इसके बीच बिल्कुल बीच में हो गया, जैसे भी बिल्कुल बीच में अगर मैं लाइन लगा दूँ, ठीक है। तो ऐसे ऐसे अगर मैं इसको घुमाऊँ तो जीरो डिग्री पर अगर मैं इसको ले आऊँ तो मोबाइल को जो वो मैं ऐसे ऐसे घुमा रहा हूँ, अच्छा जीरो डिग्री से आगे चला गया, यस। तो यहाँ पे देखिए जीरो डिग्री जो आ चुका है, जीरो डिग्री नॉर्थ, तो बिल्कुल ये जो वो यहाँ पे डायरेक्शन जो वो यहाँ पे बता रहा है जीरो थ्री डिग्री हो गया अब, ठीक है। आगे जा रहा है, आगे जा रहा है, एक मिनट, यस, यस ज़ीरो डिग्री नॉर्थ। तो मेरे इस साइड जो बिल्कुल आपको जो ईस्ट दिखेगा। आप जब भी मोबाइल पर जो चेक करेंगे तो ईस्ट जो वो आपको लग जाएगा। आपको बताइए जहाँ से सूरज निकलता है तो उस साइड जो वो ईस्ट है, ठीक है, तो उस साइड ईस्ट ही होगा। ये जो वो ऑटोमेटिक वहीं पे जो वो बताएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए बताया गया है, ये ए डायरेक्शन बता रहा है, ठीक है। तो north_East ऐसे जो आप डायरेक्शन देखते हैं बिल्कुल एग्जैक्ट जो वो यहाँ पे देखिए बताई गई है। देखिए यहाँ पे thirty one degree thirty five minute और thirty second, sorry thirty seven second. ये जो एक डैश लगा होता है इसको मिनट पढ़ते हैं और ये दो डैश लगे हैं इसको सेकंड पढ़ते हैं। और यहाँ पे भी देखिए बिल्कुल एग्जैक्ट जो वो यहाँ पे बताई गई है डायरेक्शन, ठीक है। आगे आप लेवल भी देख सकते हैं वर्टिकली और हॉरिजॉन्टल। वर्टिकली आपको पता है कि ऊपर नीचे अप डाउन हम देखते हैं तो वर्टिकली बोलते हैं, और हॉरिजॉन्टल आपको पता है कि जो एक्स एक्सिस होता है ऐसे, ठीक है, उसको जो वो हॉरिजॉन्टल बोलते हैं। तो यहाँ पे इसकी आप लेवल जो वो देख सकते हैं, देखिए। तो ऐसे जो वो आप चेक कर सकते हैं कि कैसे जो वो आपने अपने घर का जो वो प्लॉट बनाती बार जो वो चेक कर सकते हैं कि किस साइड जो वो हमने बनाना है, या सोती बार आप देख सकते हैं कि किस साइड जो वो आपने देखिए कुछ जो वो यहाँ पे बोलते हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे जो वो साइंटिफिक रीज़न भी है सोने का, आ, क्योंकि हमारे अंदर जो वो क्या है, देखिए एक रीज़न जो वो एक ये भी बताया जाता है कि हमारा जो जैसे आ, जैसे आपको पता है कि हमारा जो भी जैसे माउंट एवरेस्ट है, ठीक है, तो वो जो वो बढ़ रहा है, वो जो वो क्यों बढ़ रहा है, क्योंकि जो वो हमारी जो अर्थ का जो आ, मतलब कि जो भी नीचे से टुकड़ा जो वो यहाँ पे मिला है, वो जो वो आपस में जो वो ऐसे जुड़ रहा है, जुड़ रहा है तो ऊपर की ओर जो वो एक दबाव डाल रहा है, दबाव डाल रहा है तो ज़मीन तो ऊपर उठेगी, ठीक है। और ऊपर की ओर कहाँ, किस साइड, नॉर्थ वाली साइड, उत्तर की साइड, मतलब कि ये खींच रहा है इसको, ठीक है, खींच रहा है तो तभी तो, तो इसके बारे में भी हमने डिस्कस किया था पहले आ, कि हमारा जो भारत है वो जो वो कैसे बना, कैसे कैसे जो माउंट एवरेस्ट बना, कैसे कैसे हिमालय पर्वत बने, उसके बारे में हमने डिस्कस किया था। तो वो भी जो वो एक रीज़न बताया जाता है कि उत्तर की ओर ही जो वो वो क्यों जा रहा है, ठीक है। एक सोती बार जो वो इसलिए ये बताया जाता है कि हमारे अंदर, हमारे ब्लड के अंदर जो वो आयरन है, लोहा होता है, ठीक है, वो तो सबको पता है। तो वो भी रीज़न बताया जाता है अगर हम जो वो उत्तर की ओर जो वो मुँह करेंगे तो जो वो देखिए खून जो वो कहाँ पे जाएगा, मतलब कि खून जो वो कहाँ पे ज़्यादा सर्कुलेट करेगा, आ, हमारे ऊपर वाली साइड, मतलब कि खोपड़ी वाली साइड जाएगा, मतलब कि दिमाग वाली साइड, ठीक है, ब्रेन की साइड, तो वहाँ पे जो वो ज़्यादा आयरन हो जाएगा। मतलब ऐसे कुछ रीज़न जो बताए जाते हैं। तो ये भी कुछ साइंटिफिक रीज़न है कि तो हमें जो वो उत्तर की ओर जो वो मुँह करके नहीं सोना चाहिए। जैसे मुर्दे होते हैं तो उनको जो वो उत्तर की ओर मुँह करके जो वो सुलाया जाता है, कुछ ये भी रीज़न जो वो बताए जाते हैं। तो इसके पीछे जो वो ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, आ, आपको जो वो मैं सिर्फ इतना बताना चाहता था कि हमारी जो अर्थ है उसके अंदर ऐसा क्या है कि ऐसा जो वो हो रहा है, ठीक है। तो बताइए आपको ये वीडियो कैसी लगी। Okay, thank you, bye bye and take care.